नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बड़ी ही सरल भाषा में, बहुत बेसिक लैंग्वेज में यह सीखने वाले हैं कि ब्लड प्रेशर क्या है, क्यों बढ़ता है और ऐसे कौन-कौन से तरीके हैं जिससे हम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। यदि आपको उसके फंडामेंटल्स समझ में आ गए तो आपको कभी किसी डॉक्टर को पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मुझे अपना बीपी कैसे कंट्रोल करना है। आप इस एक वीडियो से समझ पाएंगे कि इसके बेसिक्स क्या है, फंडामेंटल्स क्या है और आप अपना रेगुलेशन खुद कर पाएंगे। एनबीसीआई की एक रिपोर्ट आती है अभी हाल ही में, वो जो है बताती है कि भारत में करीब करीब बत्तीस प्रतिशत हाइपरटेंसिव लोग हैं, यानी कि जिनका बीपी बहुत हाई है, और डब्ल्यू एच ओ ने भी इसे बहुत बड़ा खतरा बताया है। ऐसी स्थिति में हमारे लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि आखिर ब्लड प्रेशर है क्या, क्यों बढ़ता है और इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए समझना शुरू करते हैं और समझते हैं सबसे पहले कि ब्लड प्रेशर क्या है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारा पूरा शरीर जो है कोशिकाओं यानी कि सेल से मिलकर बना हुआ है और हर सेल को हर वक्त जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और ये ऑक्सीजन सप्लाई का काम करता है हमारी पूरी बॉडी में ब्लड। ब्लड हर सेल हर कोशिका तक ऑक्सीजन पहुंचाता रहता है, लेकिन इस ब्लड को पूरी बॉडी में सर्कुलेट करने का काम करता है हमारा हार्ट। इस हार्ट को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने एम्बू बैग यूज किया है, इसको आप अच्छे से समझ पाएंगे कि हार्ट कैसे काम करता है। तो हमारा हार्ट जब से हम पैदा होते हैं तब से कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स होता है। इसे कॉन्ट्रैक्शन यानी कि सिकुड़ना और रिलैक्सेशन यानी कि फैलना। तो इस तरीके से हमारा हार्ट हर वक्त धड़कता रहता है ताकि हमारे हर बॉडी में हर सेल को हर वक्त ऑक्सीजन मिलती रहे। हमारी बॉडी में दो तरह की नलिकाएं होती है जहां से ब्लड पूरी बॉडी में जाता है। जो नलिकाएं हार्ट से ब्लड को लेके जाती है कोशिकाओं तक, उन्हें हम कहते हैं आर्टरीज, जो रेड में बताइए। इनका काम है कि हार्ट से ब्लड लेना और हर कोशिका तक पहुंचाना। और दूसरी तरीके की जो नलियां होती है उन्हें हम कहते हैं वेन्स, जिनका काम होता है सारे ऑर्गन्स यानी कि जितने भी अंग हैं, जितनी भी कोशिकाएं हैं, वहां से ब्लड को लेना और वापस हार्ट तक लाना। तो दो तरीके से यहां पर ब्लड का कलेक्शन होता है और डिस्ट्रीब्यूशन होता है और हार्ट हमारा हर वक्त कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स होता है। अब यहां पे आते हैं, अब समझते हैं ब्लड प्रेशर क्या है। देखिए, अगर हम किसी ब्लड वेसल का एक क्रॉस सेक्शनल व्यू लें, यदि इसको मैं माइक्रोस्कोप में देखूं तो आप देख पाएंगे कि हमारी जो ब्लड वेसल ऐसी दिख रही है। अब ब्लड प्रेशर क्या है? जब भी हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है तो जो नलियां हैं उनमें प्रेशर पड़ता है। आप उसे यहाँ देख सकते हैं कि अगर इस नली में ब्लड फ्लो कर रहा है तो इसकी जो अंदर की दीवारों पर लगने वाले प्रेशर को ही हम ब्लड प्रेशर कहते हैं, नथिंग एल्स। तो ब्लड प्रेशर क्या है? तो जब भी किसी आर्टरी के अंदर, चाहे वो वेन हो चाहे वो आर्टरी हो, उसके अंदर की दीवारों पर लगने वाला जो प्रेशर है वो ब्लड प्रेशर कहलाता है। अब हम इसे मेजर कैसे करते हैं? आपने सुना होगा कि बहुत सौ का जो बीपी है वो ज़्यादा है, किसी का बीपी कम है। तो नॉर्मल जो रीडिंग आती है, आपने देखा होगा बहुत सौ के हिसाब ये 120 बाई 80 नॉर्मल बीपी होता है, पर बहुत से लोग समझते नहीं कि ये है क्या। देखिए, जब भी हार्ट है हमारा, ये कॉन्ट्रैक्ट होता है। मान लीजिए हमारे हार्ट है और ये हमारे यहाँ पे जो है वो आर्टरी है। जब भी हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा तो आप एक बार बात बताएं, इस नली में प्रेशर ज़्यादा होगा या कम? ऑब्वियसली इसमें जो प्रेशर होगा वो ज़्यादा होगा। हार्ट के कॉन्ट्रैक्ट होने पर, सिकुड़ने पर जो प्रेशर होता है उस वक्त, उसकी रीडिंग को बोलते हैं हम लोग सिस्टोलिक प्रेशर, यानी कि ऊपर की जो रीडिंग है ये 120 नॉर्मली एक सामान्य आदमी की बात कर रहे हैं, अभी हम high bp की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ, तो 120 ये कॉन्ट्रैक्शन की है। और ठीक उसी वक्त जब हार्ट रिलैक्स होता है इस तरीके से, तब नली में प्रेशर ज़्यादा होगा या कम? बिल्कुल इसमें प्रेशर उस वक्त होगा कम। तो ये है नीचे वाली रीडिंग, जिसे हम लोग डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर। तो दो तरह के प्रेशर हमारे पास है और इसको मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं मिलीमीटर ऑफ मर्करी, यानी कि एम एम ऑफ एच जी का हम लोग इसमें यूज़ करते हैं। स्फेग्नोमैनोमीटर से हम इसको नापते हैं, आपने वो इंस्ट्रूमेंट देखा होगा, बीपी इंस्ट्रूमेंट, जिसे हम आम भाषा में कहते हैं। तो ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है, इससे हमारी पूरी बॉडी के अंदर ब्लड फ्लो होता रहता है। अब बात करते हैं high bp यानी कि हाइपरटेंशन किसे कहते हैं। मान लीजिए हमारी जो फूड हैबिट्स हैं वो तला गला खाने की है, हम समोसे खा रहे हैं, कचौरी खा रहे हैं, हमारी जो कोलेस्ट्रॉल, हाई कोलेस्ट्रॉल वाली जो डाइट है या लाइफस्टाइल ऐसी कि हम खाते हैं सो जाते हैं, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, इस टाइप की हैबिट्स है लगातार बहुत लंबे समय से, तो होता क्या है, धीरे धीरे जो कुछ भी हमने कोलेस्ट्रॉल खाया है, इसमें दो तीन तरह की सिचुएशन अभी आपको देखने को मिलेगी। वो कोलेस्ट्रॉल जब जाता है पूरी बॉडी के अंदर, कोलेस्ट्रॉल क्या होता है? कोलेस्ट्रॉल हमारी एक तरह की चिकनाई है। जैसे यदि मैं आपको ऐसे को इस बड़ी सिंपल भाषा में समझाऊं कि यदि हम पानी को बहाएं और घी को बहाएं, दोनों में से पहले बह के कौन आएगा? ऑब्वियसली आप समझ सकते हैं पानी बिल्कुल आएगा, क्योंकि वो बड़ी आसानी से बह सकता है। तो जितना पतला खून होगा वो उतनी आसानी से बहेगा। लेकिन यदि उस खून में उस चिकनाई आ जाए घी की तरह, तो उसको फ्लो होने में बड़ी दिक्कत आएगी और तो हार्ट को ज़्यादा प्रेशराइज करना पड़ेगा, बहुत दम लगाना पड़ेगा और बड़ी मुश्किल से बढ़ेगा, उससे बढ़ेगा बीपी ज़्यादा। दूसरी बात, जब टेंशन ज़्यादा होती है तो यहाँ के आसपास की जो दीवारें हैं ये टेंशन बहुत ज़्यादा लगाना शुरू करती है, तो यहाँ पे कट लगने शुरू हो जाते हैं। अब जब आप हाई कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट खाते हैं या तला हुआ चीज़ें खा रहे हैं, तो धीरे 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 जितना भी डिपोजिशन है कोलेस्ट्रॉल का वो यहाँ जमा होना शुरू हो जाता है। इस तरीके से अंदर की दीवारों पर यहाँ पे बनना शुरू हो जाता है। इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए यदि हम इस नली को इस तरीके से क्रॉस सेक्शनल देखें, यहाँ पर मान लीजिए ये हमारी नली है, तो जो अंदर की दीवारें हैं यहाँ पर धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल जमना शुरू हो जाता है इस तरीके से, और आप देख सकते हैं इसका जो डायमीटर है वो कम होना शुरू हो गया है। अब एक बात बात बताइए, जो पहले डायमीटर इतना बड़ा था वो डायमीटर हो गया है अब इतना कम। आपके हिसाब से प्रेशर बढ़ेगा या कम? निश्चित रूप से ब्लड प्रेशर बढ़ेगा और इसी को हम लोग हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं, यानी कि हाइपरटेंशन कहते हैं।
और इसको समझने का सबसे बढ़िया तरीका यहाँ पर आप समझ सकते हैं। नॉर्मली जो हमारी आर्टरी होती है वो इस प्रकार से होती है, आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन है यहाँ पर, इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है, तो देख सकते हैं अंदर कोई डिपोजिशन नहीं है, तो ब्लड बड़ी आसानी से फ्लो होता रहेगा। लेकिन जैसे जैसे यहाँ आप देख सकते हैं ये प्लेक, यानी कि जैसे जैसे हमने कोलेस्ट्रॉल लिया या अगर हमने बहुत ज़्यादा नमक खाना शुरू किया तो यहाँ पर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा और यहाँ का जो डायमीटर है वो कम होता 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 इस तरीके से हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा और इस तरीके से हो जाएगा। जो पहले डायमीटर इतना बड़ा था, अब इतने से डायमीटर में ब्लड फ्लो हो रहा है। आप खुद समझ सकते हैं कि जिस नली का डायमीटर इतना बड़ा हो उसका आधा और आधा हो जाए तो प्रेशर कितना ज़्यादा हो जाएगा। इसीलिए हाइपरटेंशन एक बहुत खतरनाक बीमारी है, क्योंकि ये पूरी बॉडी को अफेक्ट करती है। जिसका मेजरमेंट आपने ये इंस्ट्रूमेंट जरूर देखा होगा, इसको स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं और ये पूरा रिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलता है स्फिग्मोमैनोमीटर में, जहां से आप रीडिंग चेक कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं उन कॉम्प्लिकेशंस की जो high bp की वजह से हो सकते हैं। एक बात बताइए, वो आर्टरी जो पूरा ब्लड लेके आंखों तक जा रही है, जिसका डायमीटर बहुत कम हो चुका है, बहुत कम मार्जिन में से अगर ब्लड फ्लो हो रहा है तो आंखों की रोशनी पे क्या प्रभाव पड़ेगा? जी हाँ दोस्तों, आंखों की रोशनी जा सकती है। उसी प्रकार ब्रेन के अंदर सप्लाई है, अगर पूरी ब्लड सप्लाई नहीं हो रही है, बहुत जिसका डायमीटर जितना बड़ा था उसका डायमीटर एक चौथाई रह गया है, तो ब्लड सप्लाई भी बहुत कम हो जाएगी, स्ट्रोक हो सकता है ब्रेन के अंदर और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। हार्ट के अंदर यदि मान लीजिए ये जो आर्टरी है ब्लड सप्लाई वाली, ये हार्ट की है और ये स्थिति अगर हार्ट के अंदर जो ब्लड सप्लाई दे रही है वो आर्टरी उसकी खुद की है, तो हार्ट अटैक आ सकता है। यदि ये कि ये सिचुएशन किडनीज के आसपास है तो किडनी को फिल्टर करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर करना पड़ेगा और जो इसकी एफिशिएंसी इतनी हो पाएगी तो किडनी फेलियर हो सकता है, एन्यूरिज्म हो सकता है, इससे संबंधित बहुत सारी समस्याएं हो सकती है। मोटा मोटा सारांश में यूं कहें कि हाइपरटेंशन लगभग हर बड़ी बीमारी की जड़ है। दोस्तों, हमने यह तो समझ लिया कि बीपी क्या है और किन कारणों से बढ़ता है। चलिए अब बात करते हैं उन तरीकों की जिसके थ्रू हम हाइपरटेंशन को कंट्रोल कर सकते हैं। उनमें सबसे पहली चीज़ सर्टेनली है हमारी लाइफस्टाइल। अपनी लाइफस्टाइल में एक घंटा अपने लिए ऐड जरूर करें, चाहे आप योग करें, चाहे प्राणायाम करें, चाहे जिम जाएं या कोई खेल खेलें, एक घंटा अपने शरीर के लिए देना शुरू करें। इससे आपका ब्लड फ्लो पूरी बॉडी में अच्छा हो जाएगा और आपको बीपी की शिकायत नहीं रहेगी। साथ के साथ आप अपने खाने में सोडियम को कम लेना, यानी कि नमक डालना बहुत कम करें। ऊपर से जो नमक डालना है, बहुत से लोग बहुत तेज़ नमक खाते हैं तो उन्हें बीपी की शिकायत रहती है। बाकी सारी चीज़ें जो हैं जो कोलेस्ट्रॉल से रिलेटेड है, जैसे कि आप देखें स्मोकिंग हैबिट्स हैं या आपके ड्रिंकिंग हैबिट्स हैं, तो उन्हें आप प्लीज़ बंद कर दें। बाहर के जंक फूड, तला हुआ खाने की कोशिश ना करें। यदि आप इन सब चीज़ों को आप फॉलो करते हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि काफ़ी हद तक आपको बीपी की समस्या नहीं रहेगी। मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो इस चैनल Knowledge Kingdom को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट समय समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.